तो फ्रेंड्स मध्य प्रदेश शासन के अंतर्गत एक और Vacancy इसमें रिसेंटली यहाँ पे रिलीज़ हुई। अच्छी बात यह है कि ये जो Vacancy यहाँ पे जो रिलीज़ हुई, ना तो यहाँ पे कॉन्ट्रेक्चुअल बेसिस पे है, ना ही यहाँ पे संविदा बेसिस पे है, ना ही ये टेम्परेरी बेसिस पे है। दोस्तों, बल्कि ये Vacancy जो है रेगुलर बेसिस पे यहाँ पे निकाली गई। नियमित पदों पे रिक्रूटमेंट यहाँ पे जारी हुआ और मध्य प्रदेश में काफ़ी समय बाद यहाँ पे रेगुलर बेसिस पे Vacancy यहाँ पे निकाली जा रही और इसमें सभी तरीके के पद यहाँ पे शामिल किए गए। इसमें STAFF NURSE के लिए Vacancy यहाँ पे रहेंगी। इसके साथ साथ PHARMACIST की पोस्ट भी इसमें यहाँ पे शामिल की गई। इंजीनियर्स के लिए भी यहाँ पे रिक्रूटमेंट है और भी वेरियस इसमें अलग अलग पोस्ट यहाँ पे यहाँ पे शामिल की गई। सबसे पहले आप सभी लोग इसकी हेडिंग पढ़ें। ये जो Vacancy यहाँ पे जो रिलीज़ हुई, देखिए लिखा है MP power generating company limited. तो दोस्तों मध्य प्रदेश विद्युत विभाग की तरफ से ये रिक्रूटमेंट यहाँ पे आया है। मध्य प्रदेश की बिजली कंपनी है MPPGCL। तो यहाँ पे नर्सिंग, PHARMACIST, इंजीनियर्स और भी अलग-अलग पदों पे रिक्रूटमेंट यहाँ पे आ चुका है। ये जानकारी ऑफिशियल वेबसाइट पे भी आपको दे दी गई है और पूरी जानकारी हम लोग यहाँ पे इस वीडियो में कवर करेंगे। सबसे पहले आपको इस वीडियो को आप पे लाइक कर देना है और इसी तरीके से रेगुलर मध्य प्रदेश शासन की हर वैकेंसीज की जानकारी आगे भी पाते जाएँ। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो के नीचे जाएँ, सब्सक्राइब के रेड बटन को क्लिक करें, आगे की हर Vacancy का डिटेल इसी तरीके से पाते रहें। तो चलिए शुरुआत करते हैं अपने अपडेट को, बढ़ते हैं इन्फॉर्मेशन की ओर। तो ये MPPGCL की ऑफिशियल वेबसाइट है जिनकी तरफ से ये Vacancy निकाली गई। देखिए, यदि आप लोग डायरेक्टली ये टाइप करके सर्च करके ओपन कर लेंगे तो ये वेबसाइट आपकी ओपन हो जाएगी। यहाँ पे देखिए होम पेज पे नीचे की तरफ भी आप लोगों को यहाँ पे जो है करियर्स का सेक्शन आपको इसमें मिल जाएगा। तो इस पे जो है आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। तो देखिए जैसे इस पे मैंने यहाँ पे क्लिक किया, Vacancy की इन्फॉर्मेशन का पेज यहाँ पे ओपन हो चुका है और इसको मैं थोड़ा यहाँ पे जूम कर देता हूँ। तो देखिए यहाँ पे लिखा है वेरियस कैडर। तो देखिए अलग-अलग कैडर में यह पोस्ट है। MPPGCL का रेगुलर, तो नियमित पदों पर यह रिक्रूटमेंट यहाँ पे निकाला गया है और डायरेक्ट रिक्रूटमेंट है। देखिए लिखा भी हुआ है डायरेक्ट रिक्रूटमेंट, सीधी भर्ती। तो ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म इसके लिए आपको फिल करना है, ये इसकी लिंक है। ई नंबर का जो पॉइंट है ये इसके अप्लाई करने की लिंक है, इसी के थ्रू आपको आवेदन करना है। और सबसे पहले नंबर पे ये जो आपको जो लिंक दी जा रही है ये रूल बुक यानी कि नोटिफिकेशन जो है भर्ती का विज्ञापन। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पे भर्ती के विज्ञापन को ओपन कर लेते हैं। नोटिफिकेशन जो भी इंफॉर्मेशन कैसे अप्लाई करना है, लास्ट डेट क्या रहेगी, तो सारी इन्फॉर्मेशन जो है इसमें आप लोग यहाँ पे देख लें। तो देखिए ये इन्फॉर्मेशन हमने यहाँ पे ओपन कर ली।
तो यहाँ पे आप लोग नीचे की तरफ यहाँ पे आएंगे तो देखिए ये टेबल है Vacancy के टेबल, तो देख लेते हैं कौन-कौन सी पोस्ट है। तो देखिए पाली रसायनज्ञ, तो यहाँ पे ये पोस्ट है, इसमें एक पद है, सॉरी पोस्ट कोड यहाँ पे इसमें एक है और नियमित रेगुलर बेसिस पे। वैसे सभी Vacancy यहाँ पे रेगुलर है, ये बताने की बात यहाँ पे नहीं है। इसमें तीन पद यहाँ पे शामिल किए गए। इसके बाद कनिष्ठ अभियंता, तो यहाँ पे इंजीनियर्स की पोस्ट है, तो मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रॉनिक्स, तो तेरह, पाँच और तीन, तो ये अलग-अलग यहाँ पे जो है, ये मैकेनिकल के लिए है, ये इलेक्ट्रिकल के लिए है और ये इलेक्ट्रॉनिक्स वाले कैंडिडेट्स के लिए। नीचे आ जाते हैं हम लोग यहाँ पे। इसके बाद देखिए कनिष्ठ अभियंता सिविल, तो सिविल के इसमें यहाँ पे छः पद यहाँ पे सिविल फील्ड के इसमें रहेंगे। अब देखिए संयंत्र सहायक, ठीक है, तो ये प्लांट असिस्टेंट के लिए पोस्ट है और यहाँ पे आप लोग पाएंगे मैकेनिकल में तिरासी पद हैं, ठीक है, मैकेनिकल फील्ड से इसमें सभी कैटेगरीज में वैकेंसीज हैं, तिरासी पद है और इलेक्ट्रिकल फील्ड से इसमें यहाँ पर सभी कैटेगरीज में छप्पन इसमें पद हैं। अब देखिए जो नर्सिंग की Vacancy है और PHARMACIST की Vacancy है, तो औषधि संयोजक, तो ये पोस्ट है, PHARMACIST की पोस्ट है, आठ पद यहाँ पे अलग-अलग कैटेगरीज में यहाँ पे शामिल किए गए, नियमित भर्ती है और यहाँ पे दोस्तों देखिए रेगुलर बेसिस पे ये रिक्रूटमेंट रहेगा। इसका पोस्ट कोड क्रमांक आठ है। अब आप लोग यहाँ पे ध्यान दें, सबसे आखिर में यहाँ पे लिखा है STAFF NURSE, तो दोस्तों देखिए STAFF NURSE की पोस्ट है, इसका पो, पोस्ट कोड यहाँ पे नौ है और नियमित भर्ती है, रेगुलर बेसिस पे ये भर्ती है और सभी कैटेगरीज को मिला के इसमें चौदह पद इसमें यहाँ पे शामिल कर लिए गए हैं। तो आप लोग इस Vacancy को चाहें तो अप्लाई कर सकते हैं। नीचे हम लोग यहाँ पे आएंगे तो इसकी क्वालिफिकेशन की जानकारी को हम लोग यहाँ पे देख लेते हैं। तो नर्सिंग की इंफॉर्मेशन सबसे पहले हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे, PHARMACIST की भी जानकारी को डिस्कस कर लेते हैं। तो देखिए STAFF NURSE की जो पोस्ट है, सबसे पहले इसमें ट्वेल्थ पास होना ज़रूरी है, फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी सब्जेक्ट में ये आपकी परीक्षा यहाँ पे उत्तीर्ण हो। और देखिए यहाँ पे लिखा है संस्था से नियमित Bsc Nursing अथवा ज्येष्ठ नर्सिंग, ज्येष्ठ प्रसूति विज्ञान पाठ्यक्रम उत्तीर्ण। तो Bsc Nursing और GNM दोनों यहाँ पे कैंडिडेट्स आप लोग इसमें अप्लाई कर सकते हैं। और मध्य प्रदेश का अनारक्षित और मध्य प्रदेश के मूल निवासी के जो कैंडिडेट्स हैं, कम से कम आपका 65% जो है ये आपका होना चाहिए, जो आपकी क्वालिफिकेशन है। तो ये आपको इसमें यहाँ पे बोला गया है, ये आपका सीजीपीए बोला गया है, ठीक है। तो ये आपको यहाँ पे कंपलसरी रहना चाहिए।
और जो मध्य प्रदेश के एससी हैं, एसटी हैं, ईडब्ल्यूएस हैं, पीडब्ल्यूडी हैं, तो आप लोग 55% अंकों से जो है Bsc Nursing और आपका जीएनएम का डिप्लोमा उत्तीर्ण होना आपका ये कंपलसरी बोला गया है। मध्य प्रदेश नर्सिंग काउंसिल में आपको इसमें रजिस्ट्रेशन भी चाहिए, ठीक है। तो इसमें एक परसेंटेज की आ, एक लिमिटेशन आप लोगों के लिए रखी गई। अनारक्षित जो कैंडिडेट्स हैं, ठीक है, मध्य प्रदेश के मूल निवासी और ओबीसी, ठीक है, अनरिजर्व और ओबीसी 65% जो है आपको यहाँ पे उत्तीर्ण होना ज़रूरी है। और बाकी की जो कैटेगरी है आ, आ, और पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट्स हैं 55% आपको यहाँ पे उत्तीर्ण होना आवश्यक बोला गया है। PHARMACIST की भी ऐसे दिया गया है, इसमें पोस्ट कोड क्रमांक 8 है, दसवीं प्लस दो यानी कि बारहवीं कक्षा उत्तीर्ण होना जरूरी है फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी में, और संस्था से फार्मेसी में नियमित डिप्लोमा या फिर डिग्री, तो B pharma D pharma candidates apply आप लोग यहाँ पे इसमें कर पाएंगे। 65% जो है आपका बी Pharma या फिर डी Pharma अनरिजर्व और ओबीसी कैंडिडेट के लिए है, और बाकी एस सीज, एस टीज़ और यहाँ पे जो है ई डब्ल्यू एस है तो आपको 60% और पी डब्ल्यू डी है तो आपको 60% ये आपका डिग्री डिप्लोमा फार्मेसी में आपका यहाँ पे होना चाहिए। तो बाकी के ट्रेड्स के बारे में भी आपको इसमें यहाँ पे इंफॉर्मेशन दे दी गई है, इसके लिए आप लोग यहाँ पे अप्लाई करेंगे। इसमें आपको देखिए एज लिमिट भी बता दी गई है, तो एज लिमिट की इंफॉर्मेशन इसमें आप लोग यहाँ पे देख पाएंगे। रिलैक्सेशन भी मिलेगा। आ, तो यहाँ पे जो मैक्सिमम एज लिमिट है मेल कैंडिडेट्स के लिए वो 40 यहाँ पे रखी गई है, बाकी फीमेल्स के लिए 45 है। और यहाँ पे जो रिजर्व यहाँ पे जो कैटेगरी है तो आपको 45 ईयर्स तक का आयु में छूट इसमें आपको यहाँ पे दी जाएगी, मीन्स 5 ईयर्स का एज में आपको अतिरिक्त रिलैक्सेशन मिलेगा, ठीक है। इसमें फ़ीस का, फ़ीस का पेमेंट भी आपको करना है, तो यहाँ पे हम लोग आ जाते हैं नीचे। देखिए ये सैलरी पैकेज की रेंज है, तो STAFF NURSE का देख लीजिए, बाईस हज़ार सौ से लेकर सत्तर हज़ार तक का आपका ये वेतन रहेगा। PHARMACIST के लिए देख लीजिए उन्नीस हज़ार पाँच सौ से बासठ हज़ार तक का ये आप लोगों का आ, सैलरी का रेंज रहेगा। तो अच्छी सैलरी है, ठीक है। तो इस Vacancy को आप लोग चाहें तो बिल्कुल अप्लाई कर सकते हैं। बाकी कैटेगरी वाइज इसमें डिस्ट्रीब्यूशन दे दिया गया है। और इसमें दोस्तों फ़ीस की जानकारी भी मैं आपको यहाँ पे दे देता हूँ, वो शायद यहाँ पे इंफॉर्मेशन रह गई। तो नोटिफिकेशन में फ़ीस की डिटेल आपको कहाँ दी गई, तो यहाँ पे देखिए फिफ्थ नंबर का पॉइंट है, अनरिजर्व को बारह सौ रुपये और बाकी के जितनी भी कैंडिडेट्स हैं, एस सी हैं, एस टी हैं, ओ बी सी हैं, ई डब्ल्यू एस हैं और दिव्यांग जो कैंडिडेट्स हैं, छः सौ रुपये का ये फ़ीस का पेमेंट आपको ऑनलाइन मोड में ही करना होगा। ठीक है, तो ये इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है, इसी के थ्रू आपको आवेदन करना है। ये लास्ट का पॉइंट है, इस पर आप लोग क्लिक कर देंगे, आपका फॉर्म ओपन हो जाएगा। एग्ज़ाम इसमें आपका यहाँ पे कंडक्ट कराया जाएगा। एग्ज़ाम में जो अंक आप लोग प्राप्त करेंगे उसी आधार पे आपके मेरिट लिस्ट बनेगी एंड then आपका सिलेक्शन हो जाएगा। इन्फॉर्मेशन मिले हो इस वीडियो को आपको यहाँ पे लाइक कर देना है, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। इसी तरीके से रेगुलर मध्य प्रदेश शासन की अन्य वैकेंसीज की जानकारी भी मिलती रहेगी। वीडियो के नीचे जाएं, सब्सक्राइब कर लें। Thank you so much.